अगर आपको पता चले कि आप
Fursat Ki salah, जहां पर हम बातें करते हैं संगीत की, किताबों की और सिनेमा की, और फिर आपसे विदाई लेते हैं। आज तीन किताबों की रिकमेंडेशन है। पहली किताब Rasheed Kidwai की लिखी हुई है, ये हैचेट से छपी है, Leaders Politicians Citizens. पचास के लगभग दिलचस्प व्यक्तित्व हैं जिनके ब्रीफ प्रोफाइल हैं, और अच्छी चीज़ ये है कि ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ का ख्याल रखा गया है, अलग अलग विषयों के हस्तियों को लिया गया है, और ख्याल इस बात का रखा गया है कि हमें और आपको इन लोगों से जुड़े किस्सों को पढ़ने में खूब मौज आती है, तभी तो याद रह जाते हैं। किस तरह के किस्से हैं इसमें? शेख अब्दुल्ला से लेके Namdeo Dhasal, Kashmir, Kashmir to Maharashtra, N T Rama Rao, S Jaipal Reddy से लेकर कैप्टन सतीश शर्मा, जिन्होंने 80 और 90 के दशक की गांधी परिवार और अमेठी की पॉलिटिक्स देखी होगी, वो इस नाम से खूब वाकिफ होंगे। और अमर सिंह से लेकर अर्जुन सिंह, अर्जुन सिंह का आप जिक्र करेंगे तो आपको मध्य प्रदेश का तेज तर्रार नेता याद आएगा, चुरहट लॉटरी कांड का आरोप याद आएगा, याद आएगा उनका चुनाव जीतकर मुख्यमंत्री बनने के कुछ ही हफ्ते के भीतर उन्हें पंजाब के गवर्नर के तौर पर पदस्थापित करना, उनकी चर्चित ऑटोबायोग्राफी भी याद आएगी, और शैक्षणिक संस्थानों में ओबीसी वर्ग को रिजर्वेशन देना भी। तो ऐसी बहुत सारी हस्तियां हैं जिनसे जुड़े प्रसंग हैं, आत्मीय प्रसंग हैं, नई इंसाइट देने वाले प्रसंग हैं जो आपको इस पहली किताब में नजर आएंगे। दूसरी किताब वर्ल्ड क्लासिक में आती है, बहुत मकबूल साहित्यकार हुए हैं। जब भी आप रूस की क्रांति के बारे में, बोल्शेविक क्रांति के बारे में पढ़ेंगे तो बार बार इस साहित्यकार का जिक्र आएगा। जब भी आप महात्मा गांधी के बारे में पढ़ेंगे, उनके महात्मा बनने से पहले के दिनों के बारे में पढ़ेंगे, बैरिस्टर से नेता के सफर के बारे में पढ़ेंगे, तो आप रुख अफ्रीका का करेंगे और तब आपको गांधी के स्थापित किए एक फार्म की याद आएगी जो इसी मकबूल व्यक्ति के नाम पर था, इसी महान हस्ती के नाम पर था, टॉलस्टॉय। और टॉलस्टॉय के शाहकार का नाम है Anna Karenina. ये मंजुल प्रकाशन से इसका अनुवाद आया है, पहले भी कई अनुवाद आए हैं। मुझे पूरा भरोसा है कि ये अनुवाद आसान होगा, क्योंकि अनुवाद को लेकर हमारी समझ ये कहती है कि सिर्फ मक्खी पर मक्खी नहीं बिठानी है, रुचिकर लगे और लोक में प्रचलित भाषा का इस्तेमाल करे ताकि आपको ये प्रतीत ही ना हो, लगे ही नहीं कि आप अनुवाद पढ़ रहे हैं, आपको लगे कि आप अपनी जबान में मौलिक रचना पढ़ रहे हैं। और बड़ा पॉपुलर रेफरेंस देता हूं आपको, आप हैरी पॉटर पढ़िए हिंदी में, आपको लगेगा ही नहीं कि ये किसी और भाषा में रचा गया ग्रंथ है। आप मगलू पढ़ेंगे, किसी अंग्रेजीदा व्यक्ति से बात करेंगे, उसके सामने जिक्र करेंगे तो वो फौरन जोड़ लेगा तार और समझ जाएगा कि आप मगल्स के बारे में बात कर रहे हैं। आप गरुड़ शक्ति बोलेंगे, आप गरुड़ द्वार बोलेंगे, वो समझ जाएगा कि आप ग्रिफिंडोर के बारे में बात कर रहे हैं। तो अनुवाद ऐसा होना चाहिए। तीसरी किताब बहुत नन्ही सी किताब है, दो झपकियों के बीच में निपटाई जा सकती है, लेकिन इसका सबक ऐसा है कि पहली झपकी खुलने से जन्म से लेकर आखिरी झपकी यानी मृत्यु के बीच तक तारी रहना चाहिए, क्योंकि ये आपके इर्द गिर्द की, और अगर आप उस जेंडर से हैं तो औरतों के बारे में समझने के लिए, उनके विमर्श को समझने के लिए है, फेमिनिज्म को समझने के लिए, जिसको कई लोग तंज और गाली के तौर पर, खारिज करने के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। मेरी सहयोगी हैं सोनल, उन्होंने ये किताब पढ़ी और उनको मेरी दूसरी सहयोगी हैं जीशा, उन्होंने ये किताब तोहफे में दी। ये Chimamanda Ngozi Adichie उनकी किताब है। ये दरअसल उनकी टेड टॉक का भाषिक रूपांतरण है, we should all be feminist. शुरुआत वो एक किस्से से करती हैं और मुझे लगता है कि किसी भी प्रवचन या भाषण की शुरुआत ऐसे ही होनी चाहिए। एक खूंटा मिल जाता है, सिरा मिल जाता है स्मृति में चिपकाने के लिए। वो बताती हैं अपने एक सहपाठी के बारे में जिससे वो खूब वाद विवाद संवाद किया करती थी। फिर वो गुजर गया, उन्हें लगा कि ज़िंदगी में रीतापन आ गया, पर उन्हें यह भी याद रहा कि एक बहस के दौरान जब वो अपने हिस्से के मोर्चे को गंवा रहा था उनका लड़का दोस्त, तो उसने अचानक से कहा था, तुम एक फेमिनिस्ट की तरह बात कर रही हो। और फिर ये तमगा, ये शब्द लगातार इस राइटर का, इस वक्ता का पीछा करता रहा। जब वो कॉलेज में पहला लेक्चर देने गई तो उन्हें फिक्र करनी चाहिए थी सिलेबस की, पर लड़की होने के नाते उन्हें ये फिक्र करनी पड़ी कि वो अपनी नेचुरल चॉइस, एक रंगीन कलरफुल स्कर्ट के बजाय, खूबसूरत जूतियों के बजाय ऐसे कपड़े पहने जो गुरु गंभीर लगें, जो पुरुष प्रोफेसर्स के मुकाबले उनको हल्का साबित ना करें। तो फेमिनिज्म सिर्फ एक शब्द, सिर्फ एक नारा, किसी को स्वीकार या खारिज करने की एक वजह भर ना हो। आप अपने तई जेंडर डिस्कोर्स में लगातार मुब्तला रहें। इसलिए मैं ये तीसरी किताब रेकमेंड करूंगा। पर कितनी किताबें पढ़ेंगे, कुछ देखेंगे भी तो। तो एक सीरीज आई है जिसमें मेरे बड़े फेवरेट एक्टर हैं, क्योंकि वो कमाल के एक्टर हैं, Kumud Mishra, उनके लीड रोल वाली सीरीज है, SonyLiv पर आई है। Dr. Arora, सेक्स के बारे में है, एकदम बड़ा कीवर्ड है सेक्स, बोल के लोगों के कान में आ जाता है लालामी वाला सन्नाटा। तो क्या हुआ जो इस घर, इस देश के हर पेशाब घर में आपको इससे जुड़ी बीमारियों के तमाम इश्तेहार नजर आते हैं, और फिर उन पर जो पेशाब घर के पिकासो हैं वो तमाम जननांग प्रजनांग भी बनाते नजर आते हैं। ये कलाकार आपको जो ट्रेन के डब्बे हैं उनमें भी नजर आते हैं, ये कुंठाएं भी नजर आती हैं, क्योंकि इसके बारे में स्वस्थ ढंग से, सामान्य ढंग से बात नहीं की जाती है, वर्जित प्रदेश बता दिया जाता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इस तरह की सीरीज, इस तरह की किताबों को देखा जाए। कमाल की एक्टिंग तो है ही। और दूसरी जो है वो देखने के बजाय सुनने की चीज़ है, पॉडकास्ट है। बीबीसी पर यह पॉडकास्ट आता है ड्रामा क्वीन के नाम से। बीबीसी लंदन की जर्नलिस्ट हैं सामरा, वो इसे पेश करती हैं। यहाँ पर भी जेंडर के बारे में और उसके स्टीरियोटाइप्स के बारे में बात की जाती है। जैसे एक एपिसोड का शीर्षक है कि डॉक्टर बहू चाहिए लेकिन उसे गोल रोटियां बनाना ज़रूर आता हो। तो ये जो ख्वाहिशों के सिरे हैं जो अलग अलग सत्ताओं को स्थापित करते हैं, उनके बारे में ये बात करती है। और बात भाषण के अंदाज में नहीं करती है, कुछ यूं करती है ये पॉडकास्ट सीरीज कि दिल को लग जाए, और दिल को ना लगे तो बात अधूरी रहती है। फिलहाल बात यहीं खत्म होती है। उम्मीद करता हूं कि Netanagri का ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा। कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रियाओं से अवगत जरूर करवाइए। अपना और अपनों का खूब ख्याल रखिए। शुक्रिया।